तो जार्खन में भी अब ठंड का असर दिखने लगा है जार्खन के कई हिस्सों में भारी कोहरा दिखने को मिल रहा है और मौसम भाग की अगर माने तो आने वाले कुछ दिनों में ठंड का जो स्तर है वो और बढ़ सकता है यानि कि अब जो जार्खन में है वो ठंड आने वा ऐसे में दिसंबर का महिना है थंड अपने पीक पर होता है ऐसे में अठंड का जो लेवल है वो लगतार बढ़ता जारा है जार्खन में भी ठंड अब अपने असली प्रकोप में दिखाई दे रहा है सर्ध हवाएं भी चल रहे हैं अलाकि राहत की बात ये है कि जार्खन में फिलाल धूप भी आ रही है कोहरा का प्रकोप उतना देखने को नहीं मिल रहा है लेकिन धूप जरूर देखने को मिल रही है ये एक रहात की बात है लोगों के लिए और देख जानकारी के लिए हमारे साथ फोन लाइन पर हमारे वरिष्ट सही होगी शाहनवाज जुड़े हुए है सिधे उनका रुख करते हैं शाहनवाज मौसम की अगर हम बात करें तो जार्खन में अब जो ठंड है उसका स्तर लगतार बढ़ रहा है हलाकि जार्खन से जो शटा हुआ राज्य बिहार वहाँ पर बारिश का अलर्ट जारी किया गया है क्या कुछ इसका असर जार्खन में देखने को मिलेगा बिल्कुल जिस तरह से दिसंबर का महीना आम तरफिया माना जाता है कि कलाके के सर्दी पड़ेगी ठीक उसी तरह की सिती है लेकिन जिस तरह से दक्षिन के राजियों में साइकलोन का असर हुआ उसके वज़े से पुरुई राजियों में भी इसका व्यापा का सब देखने के मिला और पिछले के दिनों तो राजहनी राची समित कई जिलों में बारिश भी हुई थी तो इन खास बात ये है कि इस ठंड की वज़े से अब जो कई बीमारियों का जो परकूप है वो बढ़ रहा है जो अगर आंकडों की माने तो कवल ठंड की वज़े से ब्रेन स्ट्रोक के जो मामले हैं वो बढ़ गए हैं इसके साथी जो रेगुलर जो बीमार रहने वाले लोग हैं जाहे वो हाट के पेशेंट हो अस्थमक के बीपी के शुगर के उनको खास तर पर ये सलाह दी जा रही है कि वो ठंड से बचे अपने आपको ठंड से अलग रखें लेकिन इस बीच में हमें यह भी थेहां रखने की जरूरत है कि राची नगर निगम की और से या राची जिला पर शासन की और से अब परमुक चौक चौराहों में अलाव की वास्था की गई है साथ ही जो वेंडर मार्किट है जिसे अटल स्मिलिती भौन के तोर पर भी जाना जाता है वहाँ पर पच्यास की संख्या में आस थाई जो है वो बेट लगाये गए हैं जिसमें जो सड़क किनारे रहने वारे लोग हैं जिनको कोई आश्रा ही नहीं है उनको वहाँ पर लाकर रखा जागा महिलाओं और पर उस्था दोनों के लिए पच्यास की संख्या में बेट बनाए गया हैं तो ये कोशिश की गई है फ़री कोशिश की ठंड से लोगों को बचाया जाए लेकिन जिस तरह से ठंड लगतार बरती जा रही है और कनकनी जिस तरह से बढ़ी है उससे कहीं नहीं लोग परेशान है और दिन में भी सिद्धत महशूर्थ की जा रही है यही वज़ा है कि लोग जो है शाम से पहले ही घर में रुख जा रहे हैं कोशिश कर रहे हैं लेकिन कंबल वितरंग का जो कारिक्रम होना चाहिए उसमें थोड़ी देरी हुई है हलाके आपके योजनापी सरकार आपके द्वार कारिकरम के तहट कंबल वितरंग का कारिकरम चल रहा है लेकिन वो भी अप्टू मार्क कहा जाए यह भी बहुत मुनासिम नहीं है चुकि तमाम जो जो जरूत मंद है उस तक अगर नहीं पहुंचता है तो जाहिर से बाते सवाल अपना लाजमी है बाराल जिलाप प्रशासण हो या निगम हो उसके तरफ से अलाव की विस्ता, आश्रैगी की विवस्ता, आस्था, आश्रै, इन तमा hijos चीजों की जा रही है लेकिन जिस सारनी से लगातार टकाने पड़ रही है उससे मरीजों की संक्यां बडती जा रहा है अब बिल्कुल ठंड का जो अब इस तरह लगतार बढ़ता जा रहा है हलाकि जिलाप्रसासन की और से भी तमाम तरह की जो वेवस्थाएं वो की जा रही है बहुत धन्यवाद शाहनवाज हमारे साथ जोड़ने के लिए और इन तमाम जानकारियों के लिए